मुठरा विन्दावन में चल रहे है नगर निगम चुनावों में हर प्रत्यासी पूरी तरह से अपने वोटरों को लुभाने का काम कर रहा है काफी लम्मे समय से चल रहे है इस प्रियास के बाद अब चुनाव बिल्कुल सरपर है आज ये जानते हैं किस तरह से आज वोटरों के अंदर क्या भावनाय जागरेत हैं क्या इस्तिती बनी हुई है और किस तरह से वोटरों को लुभा पारे हैं क्या समीकरण आज तयार है इन पर हम चर्जा कर रहे हैं हमारे साथ मौझूद है वाड नमर 67 से ब्रिजवादना गॉड आपका स्वागत है पहले हमारे चैनल पर धनिवाइद मैं आपसे जानना चाहूँगा कि अभी जो जब आपने सुरुवाद की थी तब और आज में क्या फर्क है जनता कितना समर्थन दे पारी है तब और आज में जमीन और आस्मान का फर्क है तब जनता ने कुछ लोगों ने मुझे प्रेरित किया था कि चुकि पार्टी ने आपको टिकेट नहीं दी और हमारी दृष्टी में नेत्रत्य करने में जितनी सक्षम आप हैं इतना कोई दूसरा व्यक्ति नहीं है तो मैंने उनके जनादेश को बहुत हलके में लिया था लेकिन जब आज मुझे उनका समर्थन मिल रहा है तो मुझे लग रहा है कि ये निर्ने जनता के और मेरे लिए दोनों के लिए ही बहुत अनकूल है ब्रिजबाला जी आप लंबे समय से पार्टी के लिए काम कर रहे है आपके पती लंबे समय से पार्टी के लिए काम कर रहे है इसके बाद भी टिकट नहीं मिलना उसके उस आघात को सेहन करने के बाद फिर आप स्टैंड कर पा रही है और आज बड़ा प्रतिदन सामने है कैसा लग रहा है क्योंकि अगर संघर्ष धंग से नहीं होगा तो निखरके भी नहीं आ पाएंगे मुझे बहुत अच्छा लग रहा है निश्चित तोर पर आपका प्रिश्म सही है कि मुझे लगता है कि जब से मैं इस योगी हुई हूँ और समझदारी आई है तब से मेरी पार्टी के प्रत से प्रतियासी हैं जिसमें से तीन मजबूत पार्टियों से हैं जिसमें तीन निर्दले भी हैं तो ऐसे इस्तिति में आज चुकि बीजेपी भी आपके प्रतियुदंद में है और बीजेपी के लिए आपने कैम्पेन की और आज वीजेपी के खिलाफ ही आप चुनावे पहुचा सकती हूँ उन्हें मुझे पहले भी बिगत कारेकाल में पांच बर्षों तक देखा है और उसके आधार पर मुझे पूरा भरोसा है और इसी आधार पर मुझे समर्थन मिल रहा है और यह तो आपको वक्त बताएगा कि कि मुझे जनता का कितना भारी समर्थन तर्व पर हावी हो पाएगा क्योंकि एक मजली पूरे तालाब को भी गंदा कर देती है कोई तालाब कितना भी अच्छा क्यों ना मुझे इस में अनुचित है एक मजली है तो पूरा तालाब खराब हो जाएग का तो ऐसे ही एक व्यक्ति अगर उस जगे से निकल के आता है तो उसका अपना व्यक्तित है अगर वो गंदगी फेला सकता है तो वो सफाई भी कर सकता है तो जिस व्यक्ति के चबी पहले से अच्छी है तो उन उद्देश्यों से वो भटक तो नहीं गया पार्टी छोड़ने से उद्देश्यों से नहीं बटक गया उन जो उसूलों पर चल रहे हैं उनसे दूर नहीं हो गई मैं आज भी जनता का समर्थन मिल रहा है भारी समर्थन मिल रहा है मैं बहुत अवीबूत हूं जनता के समर्थन से कैसे बीट कर पाएंगे आप बीजेपी के प्रत्याशी बहुत अच्छी तरह से बीट कर पाऊंगे पिछला कारेकाल मेरा समर्पन मेरी निस्ठा जनता के प्रती उनके बीच में गई हूं जो पाल्टे के जिस प्रत्याशी को टिकेट बीजेपी ने दी है वह पहले बसपा में रहे आपको पता होगा फिर वह सपा में गए और आब उन्होंने अवसरवादिता दिखा कि बारते जंता पाल्टे में आ गए इसको प्रत्याशी की बात खामियां मानेंगे या पार्टी की खामियां भी मानूंगी कि जो समर्पित कारे करता है पार्टी के उसका सम्मान नहीं है जो व्यक्ति इधर से उधर गया उसकी निस्टा पे प्रिश्णु चिन्न नहीं है तीस वर्षों से मैं पार्टी में हूँ और मेरी निस्टा प्रिश्ण चिनने लगा दिया गया लड़ाई को लड़ते लड़ते लंबा समय हो गया प्रयास आप लोगों की तरफ से जारी है लेकिन अब चुनाव का विगुल फुकने के बाद में लगभग चुनाव वोटिंग होने को बिल्कुल तयार है ऐसी इस्तिती में अब फिलहा हूं उनकी बात पहुचाने को जो कुछ भी मुझ से बनेगा वो कारे करने के लिए और मुझे पता है मेरी जनता को मुझे पूरा बर устah है आपको जनता पर वरोसा है? बिल्कुल मिचे पूरा वरोसा है जीत मिल जाएगे? अगर जीत जाती है तो जनता के वायदों पर खरे उतरेंगे? बिल्कुल खरे उतरूँगे आपने देखा कि किस तरह से हमारे साथ में बिर्जवाला गौड जोकी वाड नमर सड़ सड़ वरंदावन से प्रत्यासी हैं और उन्होंने साफ तोर पे कह दिया कि भले ही उन्होंने पार्टी को छोड़ा हो भारते जन्ता पार्टी ने उन्हें टिकट ना दिया हो लेकिन आज इस्तिती ये है कि वो अपने वैक्तित्व के नाम पर चुनावी मैदान में है और निश्यत तोर पे उन्हें पूरा भरोसा है कि वो इस चुनावी रण को जीतने की तरफ ले जाएंगी आप यूहीं बने रही है हमारे साथ समाचार सिटी 24 पर हम यूहीं हर मुद्दे के साथ आपके बीच बने रहेंगे